मांसों कि चिट चिपी वाली गर्मी आते ही हमारे चेहरे पर हो जाती है बहुत सारी । जिनमें की पस या आप बोलो मुहासों में मवार टाइप गाओपें यह । अर्व इस गर्मी में आप जो पसीना है वो सूखता ही नहीं है और आप कितना भी मु धो कितना भी आप मुह दोलो लेकिन आपके फेस से थोड़ी देर के लिए जितनी दिल आपने फेस को बॉश किया उतनी देर के लिए खाली स्वेटिंग नहीं होती बड़ जैसे ही आपने अपने चेले को वाइप आउप किया फिर से वही परिशानी ऑईलिंग की बहुत जादा और बहुत बहुत है निकलता है चिपचिपा रहता । दिन भर पषिने से लग्पत रहता है आपके साथ भी ऐसा जरूर होता होगा तो आज मैं आपके साथ रेमेटी शेयर करने जा रही हूं जिया वह बहुत ही अच्छी और ज़ाधा बेहतरीण है इसको आपको एक बार और रग लेना है आप इसको पंदरा दिल हफ्ता बर आराम से इसको यूज कर सकते हो अपने चेहरे को आप इसी से धोईए और इतने अच्छे चिमैने इसमें इंग्रीडियर्स मिलाए है अगर आपका चेहरा डल हो रहा है इस मांसुन में ड्राइनस सी हो रही है चिपचिपा यह वाली डियाइवाई से आपके सारी प्रॉब्लम सारे इशू सॉल्वाउट हो जाएंगे और जो आपके एकने के मांक्स है टैनिंग है चेहरा डल हो रहा है चमक गायब हो गई है वह भी वापस आ जाएगी इसको रेगुलर आपको लगाना है और इस फेस वाश को करार रहेगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वेल्कम बैक टू माय चानल कि इशायरा एंड मैं हूँ इसम्रदी कैसे वाथ सब्सक्राइब आज की जो वीडियो पर बहुती जादा बेहतरीन वाली वीडियो है आपनो ज़रूर इसको ट्राय करिएगा और कमेंट मे को बताईगा कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला ट्रस मी मैंने फेस वाश लगाना छोड़ दिया है मैं अपना फेस इसी से वाश करती हूं मुझे जब भी ऐसा लगता कि बहुत जादा स्वेटिंग हो रही है चेहरा गंदा गंदा सा लग रहा है मैं यही मैंने फेस पैक बना के रखा है अपने बॉश्रूम में मैं इसी को लगाती हूं ट्रस मीडिया में इसके आप देखी सकते हो कितनी अच्छी फ्लॉलेस हो गई है ग्लो आ गया है ग्लो तो ही है साथ में चिप चिपाहट होती वह काफी देर तक के लिए दूर रहती है आपकी स्किन इतनी ज स्वेटिंगी प्राब्लम काफी हद तक दूर रहेगी निकल रहे हैं वह भी कंट्रोल में रहेंगे वह भी निकलना बंद हो जाएगा क्योंकि यह जो रेमिडी है यह इतनी डीपली क्लीन करेगी आपकी स्किन को अंदर से पोर्स के अंदर से आपकी सारी मैल दूल मिटी ग काफी हद तक कम हो जाएगी आपका फेस विल्कु क्लीन हो जाएगा आप मार्केट कितने महंगे महंगे जो है फेस वोश लेना बंद कर दोगे इतना अच्छा यह फेस वोश है वैसे इसको हर मौसम में आप लगा सकते हो लेकिन यह इस समय मांसून की गर्मी के लिए राम है इसमें इतने पावरफुल इंग्रीडियन्स है सब के सब आपको किचन में मिल जाएंगे आपको इसमें कुछ भी दर दर ढूड़ना नहीं पड़ेगा और मेक शूर जो भी मैने इंग्रीडियन्स इसमें डाले है वह आपको सूट करते हों तो ही आप यह वाला पैक बना सकते हैं तो सो फार सो गुड बहुत ही अच्छा है अगर आप इसको डेली अपने फेस पर लगा सकते हैं फेस वोश की जगे इसको आप यूज करिए विदिन आप वीक आप रिजर्ड देखेगा आपके चिहरे की आपकी स्किन का जो एक ट्रांस्फार्मेशन होगा ना जा चुका है और अगर आपको मेरी जुंका ऑक्सिडाइज एरिंग अच्छी लग रही है तो इसका वीडियो जा चुका है नेक्स्ट अभी मैंने से पहले वीडियो डाला है और यह मीशो से आज कर बहुत ही ज्यादा ट्रेंडी है यह वाली एरिंग्स तो चलिए हम अपन लिए पहले भूज का भी काम करेगी इस तरी इन वन फेस्ट पैक तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो में जाने से पहले आप अब हमाल रिकोष्ट कि अगर आप ने चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल अगर तो आप आटा भी ले सकते हैं, यहां पर मैंने चार चमच लिया है, बेसन आपकी स्किन को इतने अच्छे से डीपली क्लीन करता है, इसमें बहुत यह अच्छी वाइटिंग और ब्राइटिनिंग प्रॉपर्टी होती है, फिर मैंने लिया यह एप्स कुटने का लिकराइज यानि की मुलेथी पाउडर, मुलेथी पाउडर आपके स्किन की टोन को इवन टोन करेगा, पिग्मेंटेशन को लाइट करेगा, एकने स्कार्स को कम करेगा, और इसमें ब्राइटिनिंग प्रॉपर्टी बहुत जादा होती है, फिर मैंने यहां पर लिया है मुलतानी मिट डो कंच लगरिंटि, दो यी चमच मैंने लुकरास पाउडर भी लिया था, मुलतानी मिट algorithm आपके ब्लैंके ब्लैक हैट व्ट हैट को मुलतानी मिट है आपके स्किन को टाइट करता ह। एक स्किन को ब्राइट करता है अपके चेहरे से पसी बहुत देर तक नहीं आता है, फ जब की brightening properties होंगी और इसके बाद मैंने पिंच भर हल्दी लिया है यह है घर वाली हल्दी नहीं है यह जो वाली हल्दी होती है वो है अगर आप पास यह वाली नहीं तो आप गाठ वाली भी ले सकते इसको आपको अच्छे से mix करना है अपने face को clean करना यहां में bare face पे बैटी तो इस तरीके से आपको paste तयार कर लेना है देखिए face इसको लगाने के बाद आप कोई भी face wash यूज मत करिएगा इस तरीके से आपका यह paste बन जाएगा कुछ यह consistency होनी चाहिए ना बहुत जादा thick ना बहुत जादा watery इसको आप brush की help से भी लगा सकते है लेकिन मैं यहां प कस्तूरी हल्दी ली थी मैंने उस समय नाम नहीं आदा रहा था घरवाली हल्दी मत लीजे का कस्तूरी हल्दी की बात ही अलग होती है आपको इस तरीके से अपने पूरे face पे लगाना है पूरे face पे लगा के आपको अच्छे से मसाज करनी है बहुत ही जादा positive thinking के साथ कि हा मिट्टी निकल रही है मेरा चेहरा साफ होगा मुलतानी मिट्टे आपके blackheads whiteheads को clean करेगा आपकी स्किन को अच्छे से tight करेगा आपके स्किन को इतने अच्छे से brighten up करेगा आपके चेहरे से दाग धब्बे होते pimples की problem बहुत दूर करता है ये और आपकी स्किन को tight करेगा अच्छा सा beautiful सा glow लेके आएगा चेहरा आप देखिए का एक हफते करके देखिए मैं गारंटी के साथ कहती हूँ 7 days challenge लेके देखिए आपका चेहरा बिल्कुल काया पलट हो जाएगी इतना bright तक glow हो जाएगा कि मैं क्या बता हूँ और इस तरीके से आपको अच्छे से मसाज करनी है अपने face पे और मसाज करने के बाद इसको 5 मिट के लिए रख देना पूरा अच्छे से totally नहीं सूखने देना है देखिए इस टाइप से यह सूखेगा मैं आपको यह दिखा रहे हूँ कि इस टाइप से सूखेगा सूखने के बाद आप इसको नॉर्मल पानी से दो आप देखिए मेरा चेहरा देखिए कितना जादा clean हो गया है कितना जादा glow हो गया है और इस तरीके से आपको अपने face को wipe off कर लेना देखिए रगड के नहीं पोचना इस तरीके से dabbing motion में पोचना उसके बाद आप कोई भी मॉश्राइजर या फिर कुछ भी आप लगा सकत आपको मेरा यह जाओ रहे हो तो उसके लिए भी मेरा यह वीडियो आपको मेरा यह जरूर बनाएगा और इसको लगाईए और रिजट जो आपको मिलेगा ना वो मेरे साथ शेयर जरूर करिए गा यह था मेरे आज का वीडियो, कि आप को मेरे इह वीडियो अच्छा लगा होगा, हैल।Pbecal लगा होगा साथी साथ आपकी कोई भी के और है आप किसी चीज़ का तिल देन बाइ